हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी नमस्कार Quick News प्रोग्राम में आपका स्वागत है टॉपिक है चंदरमा के स्याह पक्ष का पता लगाएंगे इसरू और जाक्सा इसरो यानि Indian Space Research Organization और जाक्सा यानि Japanese Aerospace Exploration Agency मिलकर चंदरमा के स्थाई चाया क्षितर का अध्यान करने के लिए चंदरमा पर एक सैंग्त मिशन भेजने की तैयारी में है इस मिशन चंदरयान 3 में इसरो द्वारा नेरमित एक लैंडर और रोवर चंदर को चंदरमा के दक्षनी ध्रूव की कख्षा में स्थापित किया जाएगा यसे जापानी रॉकेट द्वारा नियोजित किया जाएगा यह चंदर रोवर चंदरमा के उस स्थाई चाया क्षितर की यात्रा करेगा जो कभी भी सूरी की रोशनी नहीं देखता है चंदरमा के सबसे दक्षनी बिंदू या दक्षनी ध्रूव 90 डिग्री साउथ के चारों और स्थाई रूप से चाया या शैडो रहती है इस ख्षितर में वैग्यानिकों को पानी के बर्फ के रूप में होने के कई प्रमान मिले हैं जिसके कारण यह ख्षितर वैग्यानिकों के लिए विशेश रूची रखता है कि सुरों के 2008 में भेजे गए मिशन चंद्रयान वन ने यहाँ पानी होने की पुष्टी की थी चंद्रमा के दक्षनी ध्रूव के ख्षतर में मिलने वाले इन क्रेटरों के आंतरिक भाग तक सुरी की रोशनी नहीं पहुंचती है यह क्रेटर ऐसे ठंडे जाल हैं जिनमें सौर मंडल की शुरूआत की समय के हाइड्रोजन बर्फ के रूप में पानी और अन्य जिवाश्मों के साक्षे मौजूद हैं 7 अक्तूबर 1969 को पहली बार चंद्रमा के इस अंधेरे पक्ष की तसवीर को सोव्यत अंतरिक्ष यान लूना थ्री द्वारा लिया गया था हालां कि यह तस्वीर अस्पस्ट थी यह पहली बार था जब चिंद्रमा का यह पक्ष कभी देखा गया चिंद्रमा का यह दक्षिनी धुरूव वास्तों में अंधेरे में नहीं है यह प्रिथिवी से टाइडल लॉकिंग नामग घटना के कारण कभी देखा नहीं जा सकता है टाइडल लॉकिंग उस स्थिति को कहते हैं जब अपनी अक्षा में परिक्रमा करता हुआ कोई खगोलिये पिंट अपना एक हिस्ता हमेशा एक ही दिशा में रखता है यह खगोलिये पिंट अपनी गुरुत्वाकरसन साथी के बीच कभी भी कोणिये संवेग यानि एंगुलर मोमेंटम की अदला बदली नहीं करता इसे सिंक्रोनल रोटेशन के रूप में भी जाना जाता है इसका एक प्रमुख हुदाहरन प्रित्वी और चंद्रमा है चंद्रमा प्रित्वी के साथ टाइडल लॉकिंग की इस्तिती में ही है पृत्वी की तरफ चंद्रमा का हमेशा एक ही हिस्सा रहता है जिस कारण से पृत्वी से उसका केवल एक ही हिस्सा दिखाई देता है